Hello students, VKCI computer education में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 81 से 100 क्वेश्चन कवर करेंगे। इससे पहले क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 80 तक सभी वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप सभी वो सभी क्वेश्चंस आप देख सकते हैं। VKCI computer education channel पर आपको CCC की पूरी तैयारी कराई जाएगी, इसलिए VKCI computer education channel को सब्सक्राइब करें और जो स्टूडेंट सब्सक्राइब कर चुके हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि वीडियो क्लियर दिखाई नहीं दे रही हो तो वीडियो के राइट साइड ऊपर 3 डॉट्स पर क्लिक करके वीडियो की क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 81 से 100 क्वेश्चन को समझते हैं। Question number 1, in the formula which symbol specifies the fixed column और rows? Option A dollar, option B ये मल्टीप्लाई का साइन होता है, ऑप्शन सी परसेंट और ऑप्शन डी जो ये एंड का साइन होता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आपका राइट है, सोचिए 5-10 सेकंड में, उसके बाद इसका आंसर मैं आपको बताऊंगा। तो क्वेश्चन आपका मैं रिपीट कर रहा हूँ, क्वेश्चन आपका था in the formula which symbol specify in fix column और रो। कॉलम और रो को फिक्स करने के लिए कौन सा फॉर्मूला इसमें, कौन सा सिंबल इसमें आपका सही है। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन ए, ये जो आपका है वो आपका राइट आंसर है। चलिए प्रैक्टिकली एक बार इसे देखते हैं। ये आपका एक्सेल ओपन कर लिया है, ये आपके कॉलम है, ये आपके रो है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। और अगर आपको नहीं मालूम है तो लास्ट वाले सभी वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा, जैसे मान लीजिएगा यहाँ पर कोई भी वैल्यू हमने पुट कर दी यहाँ पर, इसके बाद ये जैसे 60 लिख दिया यहाँ पर, और मान लीजिए यहाँ पर कोई फॉर्मूला हमें लगाना है तो इक्वल टू मान लीजिएगा PMT ऐसे ले लिया एग्जाम्पल के लिए, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। यहाँ पर कहीं पे हमने क्लिक किया, अगर इस जो सेल है ये, अगर इससे हमें, या ये कॉलम है, अगर हमें यहाँ पर फिक्स करना है तो हम F4 press करते हैं। तो देखिए जैसे यहाँ पर F4 हमने प्रेस किया तो यहाँ पर देखिए डॉलर का साइन आ गया। तो इसका जो राइट आंसर है आपका वो आपका ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 82 की बात करते हैं, ध्यान से क्वेश्चन को समझिए। Excel display the current cell address in the, यहाँ पर जो display Excel display the current cell address in the, उसे हम क्या कहते हैं? Formula bar, status bar, name box, title bar. तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे, जैसे कि ये देखिए एक्सेल ओपन है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपका यहाँ पर ये फॉर्मूला बार होता है, सबसे ऊपर आपका ये टाइटल बार होता है और सबसे नीचे आपका ये आपका स्टेटस बार होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे फॉर्मूला बार हो नहीं सकता, स्टेटस बार हो नहीं सकता। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है आपका, जो Excel display the current cell address in the, वो आपका है नेम बॉक्स। यहाँ पर आपका ये राइट आंसर। तो यहाँ पर ये जो आपका राइट आंसर है वो नेम बॉक्स है, ये आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करते हैं। Question number next, question number 83, Visual Basic is used to create macros in Excel. Macros को क्रिएट करने के लिए एक्सेल में विजुअल बेसिक का यूज कर सकते हैं, बिल्कुल सही है, एकदम ये राइट आंसर है, मतलब ये ट्रू है, कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ये जो Visual Basic in use to create macros in Excel, ये यहाँ पर राइट आंसर है, तो ये आपका ट्रू है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो 84 आपका है वो है to create a bar diagram you would choose insert a chart. यहाँ पर ये क्वेश्चन है टू क्रिएट बार जो डायग्राम जो चार्ट होता है उसे हम क्रिएट कर सकते हैं। Would choose insert a chart, insert a chart बिल्कुल सही यहाँ से कर सकते हैं। तो जो चार्ट है आपका यहाँ से हम ये जो बार डायग्राम है उसे हम क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन नंबर जो 84 है वो क्वेश्चन नंबर आपका राइट है, ऑप्शन ए। यहाँ पर ये आपका राइट आंसर है, हम क्रिएट कर सकते हैं इंसर्ट ए चार्ट से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85 की बात करते हैं। Shortcut key to insert new sheet in correct workbook is shift plus F11। जो शिफ्ट प्लस F11 workbook की इंसर्ट करने की शॉर्ट की है। चलिए प्रैक्टिकली एक बार देखते हैं। तो एक्सेल ओपन करते हैं और यहाँ पर हम देखिए सीट 1, सीट 2, यहाँ पर सीट 3। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं, तो शॉर्ट की है वो शिफ्ट प्लस F11। तो यहाँ पर हम देखिए शिफ्ट प्लस F11 press करते हैं कीबोर्ड से, तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे पहले यहाँ पर सीट 1, 2 और 3 थी। मैंने कीबोर्ड से दो बार यहाँ पर प्रेस किया तो यहाँ पर देखिएगा सीट 4 और 5 यहाँ पर इंसर्ट हो गई। मीन्स इसका जो राइट आंसर है वो शॉर्ट की शिफ्ट प्लस F11 ये आपका ट्रू है। जो ये शॉर्ट की है एकदम ट्रू है, इससे हम इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपका right answer. Question number 86, question number 86 की बात करते हैं। To show hide the grid line in Excel 2007 you would select view A show hide a grid line. View option में जो ग्रिड लाइन है उसे हम एक्सेल 2007 में ग्रिड लाइन को हम शो हाइड करा सकते हैं। तो यहाँ पर जो 86 क्वेश्चन है आपका, इसका जो राइट आंसर है वो आप ए है, मतलब कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर वो आपका है ऑप्शन ए। प्रैक्टिकली चेक करते हैं, एक्सेल ओपन करते हैं। एक्सेल में देखिए यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर देते हैं, ये देखिएगा ये व्यू ऑप्शन है, ये देखिए यहाँ पर व्यू ऑप्शन है और ये लिखा हुआ है, यही हमारा क्वेश्चन है ग्रिड लाइंस। तो अगर इसे हम टिक को हटा देते हैं तो देखिए यहाँ से जो ग्रिड लाइन है वो आपकी हाइड हो गई है, और अगर यहाँ पर हम क्लिक करते हैं ग्रिड लाइन पर तो देखिए ये शो हो गई। तो शो हाइड करने के लिए देखिए व्यू ऑप्शन में ग्रिड लाइन को हाइड और शो कराया जा सकता है। मीन्स इसका जो ये ट्रू है, जो ऑप्शन है वो ए है, ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन 86 की बात करते हैं, 87 की बात करते हैं। Question number 87, if 4/6 is entered in a cell without preceding with an equal to sign, Excel will treat this as a calculation and display the result of division of 4/6। इसका मीन्स ये है यदि बिना बराबर चिन्ह के बिना सेल में 4/6 दर्ज किया जाता है तो एक्सेल इसे एक कैलकुलेशन यानी गणना के रूप में मानेगा और 4 में 6 से 4 में 6 से विभाजन का परिणाम प्रदर्शित करेगा। ये क्वेश्चन है। मीन्स इसका ये अगर हम एक्सेल में बराबर का साइन नहीं लगाते हैं और 4/6 और हम 6 का डिवाइड 4 में देते हैं तो रिजल्ट यानी आउटपुट आएगा, ये ट्रू है या फॉल्स है। चलिए इसका प्रैक्टिकली देखते हैं। एक्सेल ओपन करते हैं।
इसे पहले डिलीट कर देते हैं एक बार। सबसे पहले यहाँ पर हम एक सेल में 4/6 4/6 लिखकर यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पर आंसर नहीं आ रहा है, यहाँ पर 4 जनवरी आ रहा है, तो यहाँ पर ये फॉल्स है, मतलब ये गलत है। अगर हम इक्वल टू लगाते हैं, बराबर का साइन लगाते हैं और उसके बाद 4/6 लिखते हैं और then enter press करते हैं तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर आ गया 0.666667। अगर इसे राउंड ऑफ कर दें यहाँ से तो आपका ये 0.67 हो जाएगा। मीन्स ये है अगर हम 6 का डिवाइड 4 में देते हैं तो 0.67 यहाँ पर आंसर आ रहा है। आंसर तब आ रहा है जब हम इक्वल टू यानी बराबर का साइन लगा रहे हैं। तो क्वेश्चन ये, क्या हम बराबर का साइन नहीं लगाएं तो रिजल्ट आएगा? मीन्स नहीं आएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये यहाँ पर ये जो आपका आंसर है 87 का, ये आपका फॉल्स है। Next question number 88, question number 88 की बात करते हैं। Wrap text option can be used to fit long text in a single cell with multiple lines. तो इसका मीन्स ये हुआ कि रैप टेक्स्ट विकल्प का उपयोग एक ही सेल में कई पंक्तियों के साथ यानी रो के साथ लंबे टेक्स्ट को फिट करने के लिए किया जा सकता है। तो यहाँ पर बिल्कुल किया जा सकता है, ये आपका राइट आंसर है। चलिए एक बार प्रैक्टिकली हम यहाँ पर देखते हैं। तो एक्सेल ओपन करते हैं और यहाँ पर हम इसमें हम VKCI Computer Education और यहाँ पर इंटर प्रेस करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम अभी आप देख रहे हैं, अगर यहाँ पर डबल क्लिक करते हैं तो देखिए ये इतना, ये जो आपका सेल है इसकी जो लेंथ है ये काफी है। अगर हम इसे एक ही सेल में करना है, मतलब यहाँ पर हम चाहते हैं कि ये इसी के नीचे वर्ड को ब्रेक करें, तो यहाँ पर हम देखिए रैप टेक्स्ट आप जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये आपका एक ही सेल में आ जाता है। इसके बाद इसे थोड़ा सा सेट कर लेंगे, यहाँ से इसे हम ऐसे कर लेंगे। तो ये यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर आपका 88 है कि रैप टेक्स्ट विकल्प का उपयोग एक ही सेल में, तो देखिए हम यहाँ पर एक ही सेल में कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपका ट्रू है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए है, मीन्स ये यहाँ पर ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89 की बात करते हैं। 89 क्वेश्चन, The shortcut key to hide entire row is control plus 9, ये आपका राइट आंसर है। बिल्कुल, अगर हमें हाइड रो अगर हमें करनी है तो उसकी जो शॉर्ट की वो कंट्रोल प्लस F9 है। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका 89 का ऑप्शन ए ट्रू है। तो यहाँ पर इसे हम ट्रू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 की बात करते हैं। Question number 90, the shortcut key to hide entire column is. देखिए वहां पर अगर हमें रो को हाइड करना है तो वहां पर दिया हुआ था आपका कंट्रोल प्लस 9। यहाँ पर कॉलम को अगर हमें हाइड करना है तो उसकी शॉर्ट की जो शॉर्टकट की है वो आपकी कंट्रोल प्लस 0, ये 0 है तो यहाँ पर ये भी ट्रू है, ये राइट है, इससे हम कॉलम को हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आपका राइट आंसर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 91 की बात करते हैं। Question number 91, to enter a new line in the same cell use control plus enter, ये ट्रू है या फॉल्स है? तो to enter a new line in the same cell use control plus enter का यूज हम सेम सेल, अगर आपने कोई भी किसी सेल में कोई भी उस सेम सेल अगर हम उसे न्यू लाइन अगर इंटर करना चाहें, लाना चाहें, कंट्रोल प्लस जो इंटर है ये शॉर्टकट की गलत है, मतलब इससे हम नहीं ला सकते। तो यहाँ पर ये 91 का यहाँ पर ये फॉल्स है, गलत, इससे हम ये नहीं ला सकते हैं सेम सेल। तो यहाँ पर जो 91 वो आपका फॉल्स है। क्वेश्चन नंबर 92 की बात करते हैं। You want to set such that when you type Baisakh and drag the fill handle Excel should produce Z Asar and so on. To accomplish this task you will create a custom list. देखिए ये बिल्कुल राइट है, ये ट्रू है, ये बिल्कुल सही है। 92 का जो क्वेश्चन नंबर है वो आपका ये ट्रू है। मीन्स इसका ये हुआ कि अगर आप ऐसा सेट करना चाहते हैं कि जब आप वैसा टाइप करें और उसे ड्रैग करें तो ये ऑटो कस्टम यानी ये ऑटोमेटिक लिस्ट में आ जाए।
तो बिल्कुल सही है, हम इनकी एक पूरी कस्टम सूची बना सकते हैं और जैसे ही हम बैसाख को ड्रैग करते हैं तो आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर 92 ये आपका राइट आंसर है। तो यहाँ पर ये आपका राइट आंसर है। जैसे फिलहाल मैं ये इस पे एक अलग से वीडियो बनाएंगे क्योंकि इसमें कई सारे क्वेश्चन से क्लियर कस्टम लिस्ट कैसे बनाते हैं। और जैसे आपके ऑफिस में मान लीजिए 10 एम्प्लॉय बार बार आपको एक्सेल में आप सैलरी शीट बनाते हैं, आप कुछ ही वर्क के लिए उनका नाम लिखते हैं, तो बार बार आपको न लिखना पड़े, बस एक नाम मेन नाम लिखें, डायरेक्ट करेंगे, सारे ऑटोमेटिक आ जाएं। तो वो कस्टम लिस्ट होती है, तो उसका अलग से वीडियो बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैं इसका मीन्स एग्जाम्पल देकर मैं आपको एक्सेल में समझा सकते हैं इसका मीन्स क्या हुआ। जैसे मान लीजिएगा इसे प्रैक्टिकली समझने के लिए यहाँ पर SUNDAY, जैसे मान लीजिए संडे हो गया, तो ये संडे अगर आप इसे ड्रैग करते हैं, ये देखिएगा, तो बाकी नाम ये देखिए आ जाते हैं। तो देखिए आ रहे हैं ना, तो ये कस्टम लिस्ट आप बैसाख अगर ड्रैग करेंगे तो नेक्स्ट भी जो भी लिस्ट बनाएंगे उसमें जो दिए हुए हैं नाम, जैसे कि ये देखिएगा बैसाख जैसे आप ड्रैग करेंगे, जैसे हम संडे को ड्रैग किया था, तो आपके ज्येष्ठ आषाढ़ जो भी सो एंड सो जो भी आगे आप नाम पूरा बनाना चाहें तो आ सकते हैं। तो ये आपका ट्रू है। और जैसे कि आप JANUARY जैसे कि जनवरी, ये देखिएगा आपके आ रहे हैं। वैसे आप बैसाख यहाँ पर लिख करके जेठ आषाढ़ सावन ये सब आ सकते हैं। तो ये मैं एक अलग से इसका सेपरेट वीडियो बनाएंगे, उसमें मैं आपको समझाएं कि किस तरीके से ये हम डायरेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहाँ पर जो 92 क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 92 वो आपका ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93 की बात करते हैं। SQRT option is not available in paste special dialog box. Is not available नहीं होता है, मतलब ये बिल्कुल सही है। तो 93 का है वो आपका ट्रू है। पेस्ट स्पेशल में SQRT का कोई मतलब ही नहीं होता है, क्योंकि जो SQRT वो एक फॉर्मूला है। SQRT class आपने 8th में पढ़ा हुआ स्क्वायर रूट। जैसे कि अगर प्रैक्टिकली मैं आपको बताना चाहें, ये लिखा हुआ आपका 81, अगर इसका SQRT निकालना है तो is equal to SQRT bracket, और यहाँ पर इसे हम नंबर को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, इंटर, देखिए 9 आ गया। तो मीन्स इसका ये SQRT हो, तो ये यहाँ पर आपका 81 का जो स्क्वायर रूट है वो 9 होगा, ये आपका ये सही है। मीन्स ये पेस्ट स्पेशल में Not available, तो यहाँ पर ये ट्रू है। क्वेश्चन नंबर 94 की बात करते हैं। Question number 94, to paste content of a column in row form और vice versa, select transpose option in the paste special dialog box. तो क्वेश्चन नंबर 94 का जो आपका राइट ऑप्शन है ट्रू है। चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं ये कैसे ट्रू है। एक्सेल ओपन किया, यहाँ पर देखिएगा डेट, नेम, फादर, ये कुछ, ये मैं थोड़ा डिलीट कर दे रहा हूँ इसे। यहाँ पर ये डेट, नेम, फादर्स नेम, ये डेट है, ये नेम है, फादर्स नेम, एज ए समझाने के लिए कोई भी एग्जाम्पल यहाँ पर ले लिया है। तो सबसे पहले इसे आप कॉपी करेंगे, इसके बाद पेस्ट पे जाएंगे और यहाँ पर पेस्ट स्पेशल जो हमारा क्वेश्चन ये देखिएगा ट्रांसपोज, ये यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर सॉरी थोड़ा मिस्टेक हो रहा है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप कॉपी करने के बाद किसी भी एरिया को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद पेस्ट स्पेशल पे जाएंगे। पेस्ट स्पेशल के फंक्शन सभी तभी वर्क करते हैं जब आप कोई भी एरिया को सेलेक्ट करते हैं, अदरवाइज वो वर्क नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये ट्रांसपोज का ऑप्शन दिया है, तो यहाँ पर क्लिक करके ओके करेंगे। तो देखिए जैसे यहाँ पर क्लिक करके ओके किया तो देखिए डेट, नेम और फादर्स नेम ये ऊपर है, तो ये देखिए नीचे आ रहा है। और ये देखिएगा आपका जो राज और ये आपका ये जो दिया हुआ है वह डेट, और यहाँ पर ये जो ये मिस्टर करण जो फादर्स नेम, वो देखिए इस तरीके से आ रहा है कॉलम बार। मीन्स ये है ट्रांसपोज जो कॉलम में लिखा है वो रो में आएगा और रो में लिखा है वो आपका कॉलम में आएगा। तो इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो आपका ए, ये ट्रू है। तो ये क्वेश्चन था टू पेस्ट, जब हम contents of a column in row form और वाइस वर्सा, यानी उसका विपरीत, उसका उल्टा। तो यहाँ पर जब ट्रांसफर ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं और जब सेलेक्ट करके जब हम पेस्ट करते हैं तो कॉलम का रो और रो का कॉलम में आ जाता है। तो इसलिए यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 94 का ए ऑप्शन ट्रू है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 95 की बात करते हैं। एक्सेल 2007 कंटेंट्स 10,48,576 रो, मतलब ये ट्रू है, बिल्कुल सही है। कई बार मैं जो लास्ट वीडियो अपलोड की उसमें मैं समझाया है, तो यहाँ पर आपका ये एकदम राइट है। इतने ही इसके अंदर रो होते हैं एक्सेल 2007, यानी 1048576, 10,48,576। चलिए इसे प्रैक्टिकली एक बार करते हैं। तो एक्सेल ओपन कर लेते हैं और ये देखिए यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देख रहे होंगे, यहाँ पर ऐसे नहीं आपको दिखेगा। मैं इसे पहले डिलीट कर दे रहा हूँ। इसके बाद कीबोर्ड में कंट्रोल डाउन बटन प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पर अब आप देख रहे होंगे ये 10,48,576 ये रो की काउंटिंग है, तो ये बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन यहाँ पर ये ट्रू है। तो 95 का जो राइट आंसर है आपका 95 का वो आपका ट्रू है, बिल्कुल सही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे लर्न कर लिए। बाद क्वेश्चन नंबर 96 की बात करते हैं। जो क्वेश्चन नंबर 96 है, a dash dash is a group of a computer that are connected to each other for the purpose of communication. तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर ऑप्शन ए, ये आपका जो ऑप्शन ए है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर है। तो इसे हम यहाँ पर रेड करते हैं तो ऑप्शन यहाँ पर ए है वो आपका राइट आंसर है। Question number 97, a computer network is, a एक कंप्यूटर नेटवर्क है क्या? तो ऑप्शन नंबर ए, बी और सी ये तीनों आपके सही हैं, मतलब collection of hardware components and computer बिल्कुल सही है। ये आपका इंटरकनेक्टेड वाई कम्युनिकेशन चैनल्स ये भी सही है, sharing of resource and information ये भी सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑल ऑफ the above ये आपका राइट है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट है। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका 98 है, what is a firewall in computer network, means computer network में फायरवॉल क्या है? तो यहां पर देखिएगा आपका जो राइट आंसर वो आपका सी है, सी यहां पर आपका राइट आंसर है। तो इसे ये राइट आंसर है आपका सी, इसे रेड करते हैं, ये राइट आंसर है यहां से। मींस ए हार्डवेयर और software system design to prevent unauthorised access, unauthorised access मतलब यह है कि अनधिकृत पहुंच को रोकने के लिए डिजाइन किया गया एक हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर सिस्टम, इसलिए इसका जो ऑप्शन है वो आपका सी आपका ये राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बात करते हैं 99 की, how many layers does OSI reference model has? तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका यहाँ पर 7, ये आपका राइट आंसर है। ये ये 7 जो है आपका OSI reference model होता है। How many layers, कितने लेयर्स होते हैं, 7 होते हैं। और इसे क्लियर समझाने के लिए मैं इसका अलग से एक वीडियो बनाएंगे, तो वहां पर आप इसे मैं डिटेल में समझाएंगे। फिलहाल यहाँ पर आप जो लेयर OSI जो मॉडल है तो वो 7 है, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका डी है। Question number next, question number 100 की बात करते हैं। IPv4 address is, जो ये IPv4 address is ये क्या है, एड्रेस is है, ये क्या है, 8 बिट, 16 बिट, 32 बिट और 64 बिट। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है इसका वो आपका है 32 बिट। तो ये इसका राइट आंसर है 32 बिट। मीन्स इसका ये है कि जो IP है और जो एड्रेस जो 32 बिट है वो पूर्णांक है, जिन्हें हेक्साडेसिमल नोटेशन में व्यक्त किया जा सकता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो आपका 32 बिट है। तो स्टूडेंट्स ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो डिस्कस किए गए। तो स्टूडेंट्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन नंबर 101 मतलब 101 से और 120 यानी 120 तक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।